राजसान के डीक के नगर रोड सित नरायना और पानहोरी के बीच एक ट्रक और पिकप की टकर हो गई हाथसे में चार लोगों की मौत हो गई और आठ लोग घायल हो गई पिकप में सवार लोग बेटी की शादी करने जहांसी से नारनोल जा रहे थे हाथसा इतना भीशन था कि पिकप के आगे का हिस्सा ट्रक के नीचे घुस गया बताय जा रहा है कि पिकप चालक शनिवार शाम साथ बजे से लगातार गाड़ी चला रहा था और काफी धक चुका था इस वज़े से उसे नींद की जपकी आ गई और ये हाथसा हो गया दो ट्रेक्टर और जेसीबी को बुलवा कर ट्रक के नीचे से गाड़ी का हिस्सा बाहर निकाल लिया गया है जिसमें आगे तीन लोग गाड़ी में फसे हुए थे ग्राइंजर और सब्बल की मदद से गाड़ी के हिस्सों को अलग कर तीन लोगों को भी निकाल लिया गया है प्रतेक्ष दर्शियों ने बताए कि नीन में जपकी के चलते पिकप के चालक का वाहन पर नियंत्र नहीं रहा और वह रोंग साइड चलने लगा सामने से ट्रक आ रहा था ट्रक चालक ने रोंग साइड चल रही पिकप से बचने की कोशिश की उसने ट्रक कच्चे रास्ते में उतारा भी तब तक तेज रफतार पिकप ट्रक से जाटक राई गायलों को बाहर निकाल कर उपचार के लिए डीक चिकट साले पहुँचाया बताते चले की परिवार जहांसी के टीकरी गाउं का रहने वाला है तो रस्ते में एक्सिडेंट हो गया अब यह हमको पता ना है कि कपप बाले की गलती है यह ट्रक बाले की गलती है हम लोग तो साल पीछे बैठे के और जो तेम चाल लोग आगे बैठे के उन लोगों को भी प्यार तूट गए हाथ भी तूट गए हमें सूचना मिली कि पानोरी और नाराना के बीच में एक्सिडेंट हो गया है तो त्रंत एक्सिडेंट पर में जाबता सहेत हम रवान हुए थाने से गाड़ी लेकर और एक पिक उप जिसमें सवारी भरी हुई थी पिक उप एक टेलर जो गिट्टीं से गिट्टी भरी थी उसमें उसमें गुष गई तो उस मेंसे सारे जाब्ते नहीं या गाओं की मदद से और सभी सभारियों को नकलवा कर हस्पिल पहुंचाया। अधेकारियों को निवेदन किया गया। सरीमान एटिस्लाइट इसपि साहँ मौके पर पदारे। और सभी मजरूवों को तरंध हस्पिल पहुंचाया है। लाइकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें। घंडे वाली!